Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में कुर्ती पर half colar लगाना सीखेंगे। तो ये देखिए, हमने कुर्ती को कटिंग कर लिया है और कुर्ती की कटिंग की वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये हमने दोनों पार्ट ले लिए हैं कुर्ती के, फ्रंट और बैक, जैसा कि आप देख रहे हैं। ये देखिए, ये फ्रंट पार्ट है और जो हमारा नीचे की साइड है वो है बैक पार्ट। तो कॉलर लगाने के लिए, half colar के लिए हमें सबसे पहले फ्रंट पार्ट में नेक को बनाकर रेडी करना है। इसको हम बाद में करेंगे। तो देखिए, पहले हम बैक नेक पर देख लेते हैं। ये देखिए, हमारा बैक पार्ट है ये। अच्छे से इसको सेट करेंगे और उसके बाद हमने जो फ्रंट पार्ट है हमारा कुर्ती का, उस पर हमने जो नेक की चौड़ाई रखनी है ढाई इंच, तो ढाई इंच पर ही हम यहाँ पर बैक पर मार्क लगाएँगे। देखिए इस तरीके से ये हमने ढाई इंच पर मार्क लगा लिया है। अब इसको हम डाउन करेंगे। देखिए यहाँ से एक इंच ये हमने डाउन किया है और इसको इस तरीके से गोलाई की सेप देंगे और कट कर देंगे। अगर हम कुर्ती के बैक पार्ट में ये कट डालते हैं तो हम जो इसमें कॉलर लगाएँगे वो जैसे हमारी गर्दन के पास चिपक जाती है, इसमें वो दिक्कत नहीं आएगी। तो अब हम जो फ्रंट पार्ट है उसमें नेक को बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो देखिए, हमने बुकरम को अटैच कर लिया है और इसको पलट देंगे और एक सिलाई यहाँ पर लगा देंगे इस पर। ये हमने कच्ची सिलाई लगाई है, इसको बाद में हम निकाल देंगे। तो देखिए, नेक हमारा बन गया है। अब हमने बैक पार्ट के ऊपर ऐसे फ्रंट को रखना है और शोल्डर को अटैच कर लेंगे, जैसे कि हम सिंपल कुर्ती में करते हैं। देखिए, सिलाई को हम डबल करेंगे शोल्डर पर। तो देखिए, शोल्डर को हमने अटैच कर लिया है। अब देखिए, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए, जो हमने शोल्डर की सिलाई लगाई है वहाँ से हमने इंच टेप को रखते हुए और ये साढ़े तीन इंच पर हमने ये मार्क लगाया है।
जो हमारा फ्रंट नेक है उस पर और साढ़े तीन पर ही हम इस साइड लगाएँगे। ये हमने इसलिए लगाया है क्योंकि जो हम कॉलर लगाने वाले हैं वो हमने कहाँ तक लगानी है, उसके लिए हमने मार्क लगाया है। और अगर आप चाहो तो ढाई इंच पर या दो इंच पर आप जितनी आप कॉलर जहाँ तक आप फ्रंट पार्ट में लगाना चाहते हैं वहाँ तक लगा सकते हैं। उसके बाद हमने देखिए नेक को ऐसे पकड़ते हुए जो शोल्डर की हमारी सिलाई है उसको मिलाते हुए ऐसे फोल्ड करना है। और जो हमने मार्क लगाया था वहाँ पर हमने इंच टेप को रखना है और इस तरीके से नाप लेना है। जो हमने कॉलर लगानी है उसकी हमारी लंबाई कितनी होगी। तो तो ये हमारा साढ़े छः इंच आया है और अगर हम इसको सिंगल करेंगे तो ये हमारा तेरह इंच आएगा, यानी कि हमने तेरह इंच कॉलर को रेडी रखना है। कॉलर की जो हमारी लंबाई हमने रखनी है तेरह इंच रखनी है। तो देखिए मैंने ये कपड़ा लिया है और इस पर मैं तेरह इंच हमने कॉलर की लंबाई रखनी है रेडी, तो मैं यहाँ पर चौदह इंच पर मार्क लगा रही हूँ। आधा आधा इंच हमारा दोनों साइड से सिलाई में जाएगा और इसको यहाँ से कट कर लेते हैं और कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरीके से। अब हमने बुकरम लेना है जिस पर हमने कॉलर को कट करना है, तो उसके लिए भी हमने लेंथ तेरह इंच लेनी है बुकरम पर, कपड़े की चौदह इंच ली है, तो यहाँ से कट कर लेंगे और बुकरम को ऐसे फोल्ड करेंगे। और जो बुकरम की खुली हुई साइड है वहाँ से हमने कॉलर की जो सेफ डालनी है वो डालेंगे। देखिए इस तरीके से गोलाई डाल देंगे। अब इसके अपोजिट साइड हल्की सी कटिंग और करेंगे। देखिए इस तरीके से। तो ये हमारे कॉलर की कटिंग हो गई है। अब देखिए जो कपड़ा हमने लिया था उसको इस तरीके से फोल्ड करना है और कॉलर को इस तरीके से रखना है। जो कपड़े की फोल्डेड साइड है उसको हमने जो हमारी कॉलर पर गोलाई वाली साइड है उस साइड रखा है और जो खुली साइड है उस साइड से हमने कॉलर को ज्वाइंट करना है।
और ये जो हमारी कॉलर हमने कटिंग की है, जो कपड़े पर रखा है, अब जो कॉलर है उसके साथ साथ हमने सिलाई को लगाना है। देखिए इस तरीके से और यहाँ पर लेकर आना, सिलाई को पक्का कर देंगे। सिलाई को हमने कपड़े पर पूरा नीचे तक नहीं लगाना है, जहाँ तक हमारी बुकरम है वहाँ तक ही हमने सिलाई को लगाना है और जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कटिंग कर लेंगे। और जो हमारा ये मार्जिन है इस साइड, इस पर कट्स लगा देंगे। कट लगाते समय ध्यान रहे जो हमने सिलाई लगाई है वो कटनी नहीं चाहिए। तो देखिए हमने कट लगा लिए हैं, अब इसको हम सीधा करेंगे इस तरीके से। अब इसको यहाँ से ये सीधा करने के बाद हम इस पर प्रेस भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर सिलाई लगा रही हूँ। जो सिलाई मैं लगाऊंगी इस पर, इसको मैंने सिलाई को बढ़ा रखा है ताकि बाद में इसको मैं निकाल दूंगी। तो देखिए सिलाई मैंने लगा ली है। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है, जो धागे वगैरह हैं, उसको मैं कट कर दूंगी। अब हम क्या करेंगे, जो हमारी कॉलर है उसको हमने ऐसे सेंटर से फोल्ड करना है, देखिए इस तरीके से, और इसके सेंटर पर एक कट लगाएंगे। अब ऐसे ही कट हमने कुर्ती पर लगाना है। देखिए इस तरीके से शोल्डर से, जो शोल्डर की सिलाई है उसको मिलाते हुए इस तरीके से फोल्ड करेंगे और कट लगा देंगे। ये कट हमने इसलिए लगाए हैं क्योंकि अब हम कॉलर को अटैच करेंगे, उसमें आसानी रहेगी। तो देखिए जो कट है कुर्ती का और जो कॉलर पर हमने लगाया है उनको एक दूसरे से मिलाना है यहाँ पर, और यहीं से हमने सिलाई को स्टार्ट करना है। और देखिए इस तरीके से सिलाई को लगाते हुए जाना है। तो देखिए कट को कट से अच्छे से मिलाएंगे।
अगर हमारा कट से कट अच्छे से नहीं मिला तो जो हमारी कॉलर की शेप है वो अच्छी नहीं आएगी। यानी कि जो फ्रंट नेक पर जो हमने फ्रंट साइड कॉलर को लगाना है वो छोटी बड़ी हो जाएगी। अब देखिए सिलाई को इस तरीके से लगाएँगे, जो हमारी कॉलर है बुकरम पर, यानी कि बुकरम के बिल्कुल साथ साथ ये सिलाई लगेगी। जो शोल्डर पर इस तरीके से घुमा लेंगे। और देखिए जो हमारा ये मार्जिन है जो हमने आधा इंच का रखा था उसको हमने अंदर की साइड फोल्ड करना है। देखिए अंदर की साइड ऐसे फोल्ड करते हुए सिलाई को नीचे उतार देना है। इस तरीके से सिलाई को पक्का करेंगे। तो देखिए कुछ इस तरीके से कॉलर हमारी लगेगी। अब इसी तरह से हमने दूसरी साइड से लगाना है सिलाई को। देखिए यहीं से फिर से सिलाई को स्टार्ट करना है। देखिए इस तरीके से हमने सिलाई को लगाना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। जो शोल्डर की सिलाई है उस पर ये इस तरीके से रखते हुए ऐसे घुमा देना है। और जो फ्रंट पार्ट में हमने नेक बनाया हुआ है उसके बिल्कुल किनारी पर ये सिलाई लगानी है। देखिए यहाँ पर भी ऐसे ही करेंगे, जो मार्जिन है उसको अंदर की साइड फोल्ड करेंगे यहाँ से, और जो ऊपर वाला जो कपड़ा है उसको हमने हटा देना है। तो ये सिलाई हमारी लग चुकी है। ये देखिए इस तरीके से। अब हमने दूसरी साइड से सिलाई लगानी है। देखिए यहाँ पर भी जो ये मार्जिन है इसको हमने अंदर की साइड दबा देना है अच्छे से, ताकि बाहर की साइड कपड़ा नज़र ना आए। देखिए ऐसे फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई लगा लेंगे। जो सिलाई हमारी पहले से लगी हुई है उसी पर हमने इस सिलाई को लगाना है देखते हुए। देखिए वैसे तो कॉलर लगाने के बहुत से तरीके होते हैं, लेकिन मैं जो ये तरीका आपको बता रही हूँ ये सबसे आसान तरीका है।
इसी तरीके से कपड़े को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए और जो हमारा हमने कॉलर को अटैच किया था, जो वो मार्जिन है, उसको भी हमने अंदर की साइड रखना है। यानी कि बाहर की साइड हमारा कपड़ा नहीं दिखना चाहिए और जो हम ये कपड़ा फोल्ड कर रहे हैं, उसको हमने खींचना नहीं है बिल्कुल भी। अगर हमने कपड़े को खींच लिया तो इसमें झोल आ जाएगा। तो देखिए कॉलर हमारी लग चुकी है। अब इसमें हमने एक सिलाई और लगानी है। जो कॉलर की हमारी किनारी है, उस पर हम एक सिलाई और लगा देंगे ताकि अच्छे से हमारी कॉलर बैठ जाए। देखिए, अब जो हमने सिलाई लगाई थी इस पर कच्चे, उसको हम निकाल देंगे। देखिए इस तरीके से तो कॉलर हमारी लग चुकी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि स्टिचिंग से रिलेटेड नई नई वीडियो आपको मिलती रहे। तो देखिए कितनी फिनिशिंग आई है हमारी कॉलर में, अंदर की साइड कोई कपड़ा हमें नज़र नहीं आ रहा है। ये देखिए, तो मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you.